हलो, what's up दोसो, कैसे हैं आप सभी? दोसो, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मीशो आप के उपर, आप कोई भी अगर आपको order place करना है, तो वो आप कैसे करेंगे? तो मीशो आप के उपर अगर आपको पैसा कमाना है, तो आपको आपके customers के लिए यहाँ पर order तो place करना ही पड़ेगा, उसके बिना आप इससे जो है, वो पैसा नहीं कमा पाएंगे, आपके पास पैसा नहीं आएगा, तो ये पैसा आपको अगर कमाना है, तो आपको order कैसे place करना है, ये आना चाहिए, तो वो कैसे करते हैं, ये मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, पूरा last तक वीडियो दोस्तों देखते रहें, ताकि आप कोई भी step मेस न करें, और आपको order जो है, वो successfully यहाँ पर place हो जाए, तो इसके लिए वीडियो अन तक देखते रहे हैं, और साथी साथ दोस्तों, अगर आप हमारे इस चैनल पर हमारे इस परिवार में नहीं हैं, तो इस चैनल को ज़रूर subscribe कर दे, और साथी साथ आपको नीचे एक बल आइकॉन दिख रहा होगा, उसके उपर भी ज़रूर क्लिक कर दे, उस घंटे को ज़रूर बजा दे, ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तर सबसे पहले पहुंच सके, तो चलिए दोस्तों सीधा चलते हैं, मीशो आप के अंदर, खोल लेते हैं मीशो आप को, तो यह अभी मीशो आप हमारा खुल रहा है, तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मीशो आप हमारा खुल चुका है, अब क्या है कि आपको जो भी चीज और करनी है, तो देखिए सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दू, कि आपको कोई भी चीज अगर शेयर करनी है कस्टमर्स से, तो वो आप कर सकते हैं यहाँ से, तो मैंने सोचा कि order कैसे करते हैं, तो शेयर कैसे करते हैं, यह भी लगे हाथ आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर आप शेयर नाव पर दबाएंगे, तो यह देखिए, यह मेरे पास दो कॉंटाक्स हैं, इनको मैं यह शेयर करता हूँ, चाहूं तो मैं यहाँ पर my status पर भी, क्लिक करके वहाँ पर शेयर कर सकता हूँ, तो बस कुछ नहीं, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, और बाद में यहाँ पर जो है, वो arrow दिखेगा, इसके उपर क्लिक कर दीजेगा, आप चाहें, तो इनको हटा करके, सिर्फ आपके status पर भी रख सकते हैं, आगे जाएंगे, तो आपको यहाँ पर देखिए, एक caption डालना पड़ेगा, और यह जो सारे pieces हैं, वो अपने आप, आपके story के अंदर जो है, वो डल जाएंगे, आप खाली यहाँ पर लिखेंगे, for orders, please contact me, और बस यह इतना सा type कर दीजे, और यहाँ पर arrow के बटन पर क्लिक कर दीजे, आपका status चला जाएगा, जिल लोगों को पसंद आएगा, वो आपको, आपके story के उपर reply देंगे, कि हाँ हमें यह चाहिए, उनसे आप उनके detail मांग लीजिएगा, याने कि घर का पता, उनका phone number, pin code वगेरा वगेरा, और बाद में मीशो आपके उपर आ करके, आप इसको हम कहें कि, order भी कर सकते हैं, तो चलिए दोस्तों, अच्छा लगे, चलिए यह मुझे अच्छा लगा, तो अब अगर मुझे, इसको order करना है किसी के लिए, तो मैं कैसे करूँगा, सबसे पहली बात, यहाँ पर चेक कीजिए, कि size कौन से कौन से available है, तो फिलहाल इसमें medium, large, और extra large size available है, तो आपके customer ने आपको बोला होगा, कि उसका size क्या है, वो भी आपको उससे पता करना है, तो उसके size के मताबिक, यहाँ पर कपड़ा है या नहीं, यह चेक कर लीजिए, अगर है, तो जो भी size है, उसके उपर क्लिक कर दीजे, मान लेजिए मुझे large size का चाहिए, तो यहाँ पर देखिए, आपको एक size chart भी मिलता है, तो यह देखिए, इससे आपको बिल्कुल आसानी होगी, अगर आप sure नहीं है, कि जो भी आपके customer ने बोला है, वो size ठीक बैठेगा या नहीं बैठेगा, तो आप customer को ये photo जो है, वो भेज सकते हैं, इसके अंदर उन्होंने बिल्कुल तफसील से दिया है, कि कौन सा आपका chest का size क्या होना चाहिए, आपका shoulder का size क्या होना चाहिए, तो उसके हिसाब से, आपको कौन से size का shirt बैठने वाला है, तो यहाँ पर centimeters में दिया है, और यहाँ पर उसका size भी दिया है, small, medium, large, extra large जो भी है, तो इस तरीके से जो है, वो आप इसका size चूज कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर enter delivery pin code, इसका option मिलता है, इसके उपर आप जो भी pin code है, जहाँ पर delivery होनी है, वो pin code आप यहाँ पर click करके डाल सकते हैं, तो यहाँ पर बूछ रहा है, कि हमारे ही location इस्तमाल करनी है या नहीं, तो हमें किसी और को भीजना है, तो इसको no thanks करेंगे, यहाँ पर आप कोई सा भी pin code जो है, वो डाल सकते हैं, तो मैं कोई भी एक pin code डाल देता हूँ, यहाँ पर check करेंगे, तो यह देखे, यह pin code जो है वो available है, तो मुझे यह Friday 6 November का दिखा रहा है, तो इसी तरीके से आप यहाँ पर जो भी pin code हो, वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं और check कर सकते हैं, तो पहले से मेरे पास एक address मौझूद है, तो उसी address के उपर अगर आपको delivery चाहिए, तो बस उसको select कर लीजिए, तो वहाँ तक यह जो है, वो कब पहुचेगा, तो यह उसकी भी date दिखा देगा, तो उसके मुताबिक आप आपके जो भी customer है, उनको यह बता पाएंगे, कि यह कब तक आने वाला है, तो यहाँ पर अगर आपको चाहिए कि यह shirt जो है, वो आपको order करना है, तो यहाँ पर add to card पे दबा दीजिए, यहाँ पर देखे, site check कर लीजिए एक बार, quantity एक बार check कर लीजिए, चाहे तो इसको plus करके बढ़ा भी सकते है, quantity, minus करके घटा भी सकते है, तो यहाँ पर मैं continue दबाता हूँ, तो यह देखे, यह product जो है, वो मेरे card में add हो गया है, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, तो सीधे मैं यहाँ पर भी click कर सकता हूँ, उपर, यहाँ पर checkout पर भी click कर सकता हूँ, तो अब आपको यह तै करना है, कि आपका जो customer है, वो किस तरीके से payment method क्या follow करना चाता है, online card से payment करना चाता है, cash on delivery करना चाता है, यह paytm के थुरूप ऐसा बेजना चाता है, तो जो भी option, आपके customer को वहाँ पर comfortable हो, price 396 रुपीज, तो यहाँ पर आप proceed दबा दीजिए, और देखिए, अब actual चीज यहाँ पर आई है, जहाँ से आप पैसा कमा सकते हैं, यह देखिए, आप यहाँ पर आपका खुद का margin एड़ कर सकते हैं, तो जितना भी margin आप एड़ करेंगे, उतने पैसे जो है, वह यहाँ पर final order में plus हो जाएंगे, उतने पैसे ग्राहक से ले लिए जाएंगे, और वो पैसे जो है, वो बाद में आपके bank account के अंदर transfer कर दिये जाएंगे, तो इस Misho app के अंदर आप आपका bank account कैसे link कर सकते हैं, इसके लिए भी मैंने एक video बना रखा है, आप मेरे channel के उपर जरूर जाकर देख सकते हैं, अगर आपने अब तक आपका जो bank account है, वो इसके साथ login नहीं किया है, ये link नहीं किया है, तो वो कैसे करना है, ये भी मैंने बताया है, तो अब यहाँ पर margin की बात, तो margin को कैसे set करें, तो यहाँ पर देखे, 396 रुपीज अभी है, तो यहाँ पर मैं, 396 रुपीज के उपर की कोई amount डालूँगा, तो मुझे यहाँ पर जो है, वो your margin में, मेरा पैसा दिखने लगेगा, तो यहाँ पर मैं डालता हूँ, चलिए मैं डालता हूँ, 430 रुपीज, तो यहाँ पर मैंने 430 रुपीज डाल दिया, तो यह देखे, 34 रुपीज मेरा margin यहाँ पर आ गया है, अब मैं अगर इससे संतुष नहीं हूँ, तो मैं इसे बढ़ा भी सकता हूँ ऐसे, मैं यहाँ पर 460 बोल देता हूँ, तो यह देखे, 400 रुपीज मेरा margin हो गया, तो यह margin जो है, वो आप आपकी मर्जी से वहाँ पर रख सकते हैं, लेकिन जाहिर सी बात है, कि आप आपके margin को realistic रखे, ऐसा ना रखे कि हर एक order के पीछे, मुझे 500 रुपे margin चाहिए, 1000 रुपे margin चाहिए, फिर लोग आप से लेने से कत्राएंगे, क्योंकि original price अगर 396 है, उसके उपर आप खुद का margin इतना ज़ादा जोड़ देंगे, तो original product के भी ज़ादा आपका margin ही हो जाएगा, तो इसकी वज़े से जो है, वो आपको margin बिल्कुल सोच समझ कर यहाँ पर डालना पड़ेगा, और यह जो उपर आपको दिख रहा है, उपर आपको यह 396 दिख रहा होगा, उससे थोड़ इसी ज़ादा कीमत जो है, वो आपको यहाँ पर फिल करनी है, तो फिर आपका margin जो है, वो calculate होके यहाँ पर आ जाएगा, अगर आपको सब कुछ सही लगता है, तो यहाँ पर proceed पर दबा दीजिए, यहाँ पर देखिए, एक मेरे पास address अलरड़ी है, अगर इसमें कुछ बदलाव चाहते हैं आप, तो यहाँ पर edit पर दबा दीजिए, अगर आप चाहते हैं कि इस address पर मुझे delivery नहीं देनी है, किसी नए address पर देनी है, तो यहाँ पर add new address पर click कर दीजिएगा, यहाँ पर आपके customer का नाम डाल दीजिए, उसका phone number डाल दीजिए, उसका flat house number, building name वगएरा डालिए, street या colony कौन सी है, वो डालिए, कौन से city में वो रहता है, वो डालिए, उसके नजदी का landmark कौन सा है, वो भी डाल दीजिए, जिससे की जो भी delivery boy होगा, उसे वो घर ढूडने में आसानी हो, यहाँ पर वो कौन से state में रहता है, वो डालना पड़ेगा, और यहाँ पर उस आदमी का, जहां वो रहता है, वहाँ का correct pin code आपको डालना पड़ेगा, जिससे की delivery boy जो है, वो बड़े ही आसानी से, आपके order को पहुचा सके, यहाँ से पीछे चलते हैं, फिलहाल इसी पते के उपर जो है, वो मैं order लेने वाला हूँ, तो यहाँ पर proceed करते हैं, तो यह देखिए, total आपका जो margin है, वो यहाँ पर दिख रहा होगा, और customer से कितनी price ली जाएगी, तो भहिया 460 रुपे लिए जाएंगे, जिसके बाद 64 रुपे आपका margin होगा, तो यह सब कुछ आपको सही लगता है, यहाँ पर place order उपर क्लिक कर दीजिए, और बस आपका order जो है, वो place हो गया है, यहाँ पर बोल रहा है, कि आप चाहे तो हमें rate भी कर सकते हैं, इसको फिलहाल मैं dismiss बोलता हूँ, तो यह देखिए, आप चाहें, तो यहाँ से आपके order को track भी कर सकते हैं, तो फिलहाल अभी अभी order किया है, तो यहाँ पर खाली दिखेगा order place, जब भी यह ship होगा, तो उसके भी details दिखेंगे, और जब यह delivery के लिए out होगा, तो भी आपको इसके details दिख जाएंगे, तो दोस्तों कुछ इस तरीके से जो है, वो आप मीशो आप के अंदर order place कर सकते हैं, तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो काम की लगी है, तो इस वीडियो को लाइक करना बिलकुल न भूले, लाइक करना बिलकुल मुफ्त है,